हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मैं राजन कुमार आपका स्वागत करता हूं अपने इस चैनल में जिसका नाम है Rajan academy of education. तो आज बात करेंगे future perfect tense के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानेंगे कि future perfect tense होते क्या हैं। future perfect tense यानी कि मैंने अगर आज आपसे कोई बात ये कही कि आ, मैं कल आगरा पहुंच चुका हूँ, मैं कल आगरा जा चुका हूँ, ठीक है, या मैं कल कल या परसों जब भी, यानी कि हम जब हम भविष्य के बारे में बात करते हैं, ठीक है, जैसे कि वह दिल्ली जा चुका होगा, वो दिल्ली पहुंच गया होगा, ठीक है, उसने खाना खा लिया होगा, इस तरीके का जो सेंटेंस है वो हम लोग इसमें future perfect tense में यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं अफर्मेटिव, उसके बाद देखिए निगेटिव, और उसके बाद इंटरोगेटिव सेंटेंसेस, और फिर हमारा लास्ट में हम जो करेंगे इंटरोगेटिव निगेटिव सेंटेंसेस के, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अफर्मेटिव सेंटेंसेस से शुरू करेंगे हम लोग, ठीक है। थोड़ा फोकस सही से कर दूं मैं, हम्म, अब ठीक है, कैमरे का फोकस। अफर्मेटिव सेंटेंसेस में क्या करना है, सबसे पहले आप देखिए फॉर्मूला। पिछली वीडियोस आपने नहीं देखी तो प्लीज़ जाकर देख लीजिए, इससे पहले की सारी जो ग्रामर की वीडियोस हैं टेंस से रिलेटेड तो वो मैंने अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं सब्जेक्ट के साथ में will have का, ठीक है, will have का यूज होगा और यहाँ पे third form of the verb use होगी। क्या यूज होगी? Third form of the verb use होगी और फिर हमारा ऑब्जेक्ट। तो चलिए इस फॉर्मूले के आधार पर हम क्या करेंगे, ये एक सेंटेंस पहले बना के देखते हैं। जैसे वह दिल्ली जा चुका होगा, यानी कि मैंने वह की जगह, यानी कि सब्जेक्ट की जगह वह लगाया, यानी कि ही लगाया, ठीक है, will have, will have लगा दिया और third form of the verb, यानी कि इसमें जो थर्ड फॉर्म हमने लगाई है वो क्या लगाई है, गॉन, यानी कि गो का गॉन थर्ड फॉर्म होती है, वेंट जो होती है वो सेकेंड फॉर्म होती है और गो तो फर्स्ट फॉर्म होती ही है। तो we sorry he will have gone to Delhi, तो ये हमारा सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट हो गया, यानी कि वह दिल्ली जा चुका होगा, ठीक है। अब वे खाना खा चुके होंगे, इसको हम कैसे बनाएंगे, तो they will have eaten food. तो देखिए इसमें कुछ आपको, इसमें इतना कठिन नहीं है, बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं अफर्मेटिव सेंटेंसेस। तो अब बात करते हैं निगेटिव सेंटेंसेस के बारे में। देखिए मैं बार बार यही कहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस पर ध्यान दीजिए। एक बार आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं उसके बाद आप प्रैक्टिस करते रहिए, आपको आसानी होगी आ, समझने में, और आप प्रैक्टिस जितनी करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए फ़ायदा रहेगा। तो निगेटिव सेंटेंसेस के बारे में आप बात करते हैं, यानी कि हमारे future perfect tense के निगेटिव सेंटेंसेस के बारे में। तो देखिए निगेटिव सेंटेंसेस में क्या करना है आपको, ज़्यादा इसमें कुछ नहीं, बस सब्जेक्ट प्लस will not, यानी कि हमने अगर आप ध्यान दें तो will have था यहाँ पे, तो हमने क्या किया है, विल और हैव के बीच में हमने नॉट लगा दिया, यानी कि विल के बाद में हमने नॉट लगा दिया है, will have not, sorry will not have, ठीक है, will not have. तो subject plus will not have plus third form the verb plus object, बाकी सेम रहेगा, बाकी आ, केवल आपको जो है विल के बाद में नॉट लगा देना है। वह दिल्ली नहीं जा चुका होगा, he will have sorry he will not have gone to Delhi.
वे खाना नहीं खा चुके होंगे, they will not have eaten food, ठीक है, वे ऐसा नहीं कर चुके होंगे। इस तरीके के सेंटेंसेस आप बना सकते हैं, ठीक है। मैं खाना नहीं खा चुका हूँ तो क्या होगा इसका, आप बना के देखिए, मुझे कमेंट में बताइएगा। इंटरोगेटिव सेंटेंसेस पे आ जाते हैं अब। इंटरोगेटिव बहुत ही ईजी हैं। इसमें आपको क्या करना है, देखिए पहले हमने जो हमारे अफर्मेटिव सेंटेंस थे उसमें क्या करना है, subject plus will plus have plus third form the verb plus object, यानी कि सब्जेक्ट प्लस विल। तो हम लोगों को इसमें क्या करना है, जो हमारे क्वेश्चन यानी कि इंटरोगेटिव वाले सेंटेंसेस है, इसमें हमें इतना करना है कि विल पहले लगा देना है, सब्जेक्ट बाद में लगाना है, ठीक है। तो अब पहले क्या हो रहा था, सब्जेक्ट पहले लगा रहे थे और विल हम लोग बाद में लगाते थे, किसमें, अफर्मेटिव में। तो अब हम क्या करेंगे, विल पहले लगा देंगे, सब्जेक्ट बाद में, यानी कि will subject have third form the verb, ठीक है, ऑब्जेक्ट। तो क्या वह दिल्ली जा चुका होगा, इस सेंटेंस को हम इस तरीके से बनाएंगे, विल ही, देखिए विल और सब्जेक्ट क्या है, ही, विल ही हैव लगा दिया हमने, हैव गॉन यानी कि third form of the verb to Delhi. तो क्या वह दिल्ली जा चुका होगा, will he have gone to Delhi, इस तरीके से हम बना लेंगे। क्या वे खाना खा चुके होंगे, will he have eaten food. क्या वे, अब मैंने यहाँ पे ही लगाया है तो ये मतलब ये गलत है, तो इसको ठीक कर लेते हैं, दे कर लेते हैं। मैंने कई एक वीडियो और थी उसमें भी मैंने ऐसे ही गलती कर दी, एनीवे कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको समझ में आना चाहिए, तो मैं आपको क्लियर करके यहाँ पे बता दे रहा हूँ। क्या वे खाना खा चुके होंगे, will they have eaten food, इस तरीके से हम बना लेंगे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं इंटरोगेटिव निगेटिव। इंटरोगेटिव निगेटिव बहुत ही ईजी है, आपको क्या करना है, इंटरोगेटिव निगेटिव में आपको कुछ नहीं, will have, will subject have और नॉट, यानी कि यहाँ पर भी हम क्या करना है, हमें केवल यहाँ पे हैव के बाद में नॉट लगा देना है, बाकी हमारा सेंटेंस सेम रहेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या वह दिल्ली नहीं जा चुके होंगे, आ, क्या वह दिल्ली नहीं जा चुका होगा, यहाँ पे होगा, ये थोड़ा मिसप्रिंट हो गया मुझसे, एनीवे हाँ, क्या वह दिल्ली नहीं जा चुका होगा, तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए विल ही यानी कि सब्जेक्ट, विल के बाद मैंने ही यानी कि सब्जेक्ट लगाया है, have not gone to Delhi, will he have not gone to Delhi, क्या वह दिल्ली नहीं जा चुका होगा। और जब हम इंटरोगेटिव में आते तो क्या, will he have gone to Delhi, तो हमें यहाँ पे क्या करना है, विल ही हैव नॉट लगा देना, will he have not gone to Delhi, क्या वे खाना नहीं खा चुके होंगे, will he have not eaten food. इस तरीके से बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आपको करना कुछ नहीं है, बस ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या करना है, पहले इसको कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझना है। कॉन्सेप्ट आप एक बार समझ गए future perfect tense के, उसके बाद आप प्रैक्टिस कीजिए, practice makes a man perfect, हर वीडियो में कहता हूँ मैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस हो जाएगी तो ग्रामर बहुत ही आसान नज़र आने लगेगी, ठीक है। आ, सारी जो चीज़ें हैं वो प्रैक्टिस पर डिपेंड करती है, प्रैक्टिस अच्छे से कीजिए, ठीक है। तो और कोई क्वेरी हो तो मुझे प्लीज़ आप कमेंट में बताएं, यूट्यूब के जो भी वीडियो है हमारी उसके कमेंट में बताएं, और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उसका हल करने की, ठीक है। और बाकी वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you so much. Next video में मिलते हैं फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस के साथ में। Thank you.